दोस्तों, आपने नया printer खरीद लिया और आप सोच रहे हैं कि यार इसे अभी कनेक्ट कैसे करें, या फिर आपने कनेक्ट भी कर लिया उसके जो वायर्स रहते हैं, लेकिन आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाते हो और कंट्रोल पी बटन प्रेस कर रहे हो तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे printer का नाम ही नहीं आ रहा है। मतलब printer की जो लिस्ट रहती है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक्सेल के अंदर, तो उसमें printer का नाम ही नहीं आ रहा है। तो आप सोच रहे हो यार मेरा printer तो कनेक्ट है लेकिन मैं प्रिंट आउट नहीं निकाल पा रहा हूँ, इसका रीज़न क्या है? अगर ऐसा सवाल आपके मन में है तो आज का वीडियो आपके लिए, क्योंकि printer का ड्राइवर अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो printer आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट या कोई भी सॉफ्टवेयर में नहीं दिखाई देगा। तो printer कैसे कनेक्ट करते हैं, साथ में printer का ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करते हैं, ये अगर आपको नहीं पता है तो आज का वीडियो आपके लिए है। अगर आपने नया printer खरीद लिया है या फिर आप नया printer खरीदने की सोच रहे हो तो आपको इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना चाहिए ताकि आप इन प्रॉब्लम में ना फंसे। तो चलिए Completetechnology चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूं और शुरू करते हैं आज का ये printer से रिलेटेड इंफॉर्मेशन वाला वीडियो। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए मेहमान हो हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा। <laughs> नहीं, चाय नहीं पीना, मजाक कर रहा हूँ यार। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कीजिए और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने। डेफिनेटली बनोगे यार। चलिए अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि मैं आपको बताने वाला हूँ printer के बारे में थोड़ा सा डिटेल में। तो सबसे पहले मेरे printer के बारे में आपको बताता हूँ। मेरा printer का नाम है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो H P laser jet one zero two zero plus. ये एच पी का printer मैंने खरीदा है लगभग तीन महीने पहले और मैंने इसे यूज़ भी किया है। तो मैं इसका थोड़ा सा रिव्यू भी आपको दूंगा, ये कैसे चलता है या कैसे इसका कार्ट्रिज काम करता है। ये single function monochrome laser printer है। जी हाँ, इसमें खाली आप ब्लैक एंड वाइट प्रिंट ही निकाल सकते हैं, लेकिन ये ऑफिस के लिए बहुत यूज़फुल है। हाँ, आप घर के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर फास्ट प्रिंट होता है। लगभग एक मिनट के अंदर 14 से 15 प्रिंट ये निकाल के देता है, ऐसा एचपी का कहना है। मैंने एक साथ निकाल के नहीं देखे क्योंकि इतना काम तो मेरे पास नहीं आया था कि एक साथ मैं 14 पेजेस प्रिंट निकालूं, लेकिन एक पेज मैंने प्रिंट निकाल के देखा और वो काफ़ी फास्ट भी निकलता है। मैंने नोटिस किया कि ये काफ़ी अच्छा प्रिंट करता है, फास्ट प्रिंट करता है as compare to other company. अब इसके बारे में मैं आपको बताऊं कि जब आप पहली बार खरीदोगे तो ये ऑफकोर्स ऐसा तो नहीं आएगा, ये तो मैंने ओपन करके रखा है, तो आपको ये ऑफकोर्स ये सारे ट्रे बंद रहेंगे, इस ट्रे को सारे ओपन करना पड़ेगा। हाँ, आपको इसका जो कार्ट्रेज है वो भी अलग सा मिलेगा। मैं आपको दिखाता हूँ मैंने कार्ट्रेज कहाँ पर इसका लगाया है, इंस्टॉल किया है। यहाँ पे कार्ट्रेज का ये जो आपको दिख रहा है ना ट्रे है, इसे आपको इस तरह से खोलना है और आपको कार्ट्रेज यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं इसे ड्रैग करता हूँ नीचे, यहाँ से ऐसा खींचना है बस। इसे निकालते समय ध्यान रखें कि इसके नीचे एक इंक ड्रम रहता है, ये जो ड्रम दिख रहा है ना यहाँ पे, ये ड्रम को बिल्कुल आपको हाथ नहीं लगाना है। अभी तो उन्होंने कवर वगैरह सब दिया है पूरा, मतलब दूसरे कंपनी के जिसमें देखा तो मैंने नोटिस किया वहाँ पे ये वाला कवर नहीं रहता है इस इंक वाले ड्रम को, राइट। आप जब इसे खोलोगे, इसको ये पेपर में पैक रहता है, इसे निकाल कर आपको इसे इस तरह से लगा देना है बस। ये ड्रम नीचे की तरफ रहेगा, ये हैंडल ऊपर की तरफ ऐसा रहेगा पकड़ने के लिए, और आपको इसके printer के अंदर इसे बस इस तरह से लगा देना है प्रॉपरली नीचे तक, और फिर इस ढक्कन को यानी इस ट्रे को बंद कर देना है। ओके, और ये तो मैंने ऐसा ओपन रखा है। यहाँ पे आपको पेजेस इनपुट करने का ट्रे है जो कि लगभग 150 शीट्स आप यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर ग्लास भी आता है लेकिन मैंने वो हटा दिया है और ये ऐसा ही पेजेस यहाँ पे रख दिए है फिलहाल। यहाँ पे 150 पेजेस आप इनपुट कर सकते हैं और यहाँ पे इसका आउटपुट है, ऊपर की तरफ से पेजेस प्रिंट होके आपको मिलते हैं। और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, अगर आपको खरीदना है तो अमेजोन की लिंक है, आप कहीं और से भी खरीद सकते हैं ऑफलाइन अगर आपको मिल रहा है। ओके, दैट्स इट. अभी हम देखते हैं कि ये printer मैंने खरीद लिया तो इसे कनेक्ट कैसे करना है हमारे कंप्यूटर को। तो इसके साथ आपको दो केबल मिलेगी और एक सीडी मिलेगी। तो सीडी का क्या करना है मैं आगे बताता हूँ आपको। पहले केबल जो मिलेगी, ये दोनों केबल, एक पावर केबल होती है और एक रहता है आपका यूएसबी केबल। तो पावर केबल कनेक्ट कैसे करना है आपको दिख रहा है यहाँ पे वीडियो में, मैं कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ। पावर केबल अटैच करना है आपके पावर से डायरेक्टली, जो भी आपका एसी पावर है, और पावर केबल के बाद यूएसबी केबल भी आपके printer को और एक आपकी कंप्यूटर को कनेक्ट करना है। ओके, सो ये कनेक्ट हो गया। सपोज आपने ये केबल्स कनेक्ट कर दी प्रॉपरली। अभी आप कंप्यूटर पे आते हो और कंप्यूटर पे कंट्रोल पी दबाते हो तो तुरंत printer आपको नहीं दिखाई देगा क्योंकि ड्राइवर इंस्टॉल करना होगा। तो इसके साथ जो सीडी मिलती है वो सीडी आपको आपके ड्राइवर में डालनी पड़ेगी। आपके पास सीडी ड्राइवर या राइटर नहीं है तो आपको करना क्या है कि इस सीडी को जहाँ पे भी राइटर है जिसके पास, तो वहाँ से उसे पेन ड्राइव में कॉपी करके लेना है सीडी के अंदर का ड्राइवर। तो मैंने भी वैसे किया, इस कंप्यूटर में पेन ड्राइव में कॉपी करके लिया और मैं आपको दिखाता हूँ मेरे कंप्यूटर पे कैसे ड्राइवर इंस्टॉल होता है। ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद आप कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो अब आपने printer तो कनेक्ट कर लिया अपने कंप्यूटर को। अगर आपको कंप्यूटर से प्रिंट निकालना है तो सबसे पहले उसका ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा, और जो कि आपको printer के साथ एक सीडी में मिलता है। ओके, अगर आपसे वो सीडी गुम हो गई है, आपने बहुत पहले लिया है printer और गुम हो गई, तो इंटरनेट पे भी वो ड्राइवर मिलता है। जो printer आपने खरीदा है उसके नाम से, एच पी सपोज आपका जो भी है लेज़र जेट printer है, तो वो आप टाइप कीजिए और वो आपको ड्राइवर गूगल पे भी मिल जाएगा। वैसे मेरे पास ये ड्राइवर है और ये मेरे पास सीडी में था, मैंने इसे पेन ड्राइव में कन्वर्ट करके यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में रखा है क्योंकि मेरे पास कंप्यूटर में डीवीडी राइटर नहीं है, लैपटॉप में था। तो फिलहाल मैं इसे डबल क्लिक करके इंस्टॉल करूँगा। यहाँ पे डबल क्लिक करके बस इंस्टॉल बटन, इसमें जो ऑप्शन रहता है इंस्टॉल कीजिए। तो यहाँ पे दिखाई देगा आपको कि हाँ, यहाँ पे एक्सेप्ट स्क्रीन आ रहा है, नेक्स्ट कीजिए। और नाउ यू कैन से कि ये ड्राइवर प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है। मैंने यहाँ पे नेक्स्ट किया और यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। कॉन्ग्रेचुलेशन, सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब मेरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है कंप्लीटली और मुझे प्रिंट टेस्ट पेज करना है क्या यहाँ पे पूछा जा रहा है। मैं यहाँ से नहीं करना चाहता हूँ, प्रोडक्ट भी रजिस्टर नहीं करना है मुझे। रजिस्टर करना है तो वेबसाइट पे आप रजिस्टर कर सकते हैं। फिनिश, उसके लिए वारंटी वगैरह आपको डिस्प्ले हो जाएगी। फिलहाल आप यहाँ पे चले जाइए वर्ड के अंदर। वर्ड में मैंने कुछ बनाया और मैं एक प्रिंट करके दिखाता हूँ टेस्ट पेज प्रिंट कैसे हो रहा है। सो, मैंने यहाँ पे कंट्रोल पी बटन प्रेस किया और कंट्रोल पी के बाद यहाँ पे आपको printer की लिस्ट आ जाएगी वर्ड के अंदर, एक्सेल के अंदर, जहाँ पे भी है। और यहाँ पे H P laser jet selected है, दिखाई दे रहा है। और यहाँ से आप इसे प्रिंट करोगे तो ये यहाँ से प्रिंट हो जाएगा, राइट। डायरेक्टली आप, मैं यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ, प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ ये प्रिंट कैसे हो रहा है।
ये था printer से रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन भरा वीडियो जिसमें printer कैसे कनेक्ट करना है अपने कंप्यूटर को ये मैंने बताया, और ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करके प्रिंट कैसे निकालते हैं। शायद ये इंफॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रहेगी। साथ ही मैं, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है learn more pro dot com. Hello bro, learn more pro, यहाँ पे आकर विजिट ज़रूर कीजिएगा क्योंकि यहाँ पे चल रहा है ninety two ninety five percentage discount on courses. अगर आप कोर्सेज देखना चाहते हैं कौन कौन से, तो व्यू ऑल कोर्सेज इस बटन पे क्लिक कीजिए या कोर्सेज टैब मिलता है। अगर आप मोबाइल में देखेंगे तो भी ऊपर बीच में मेनू आता है, उसमें क्लिक करके आप कोर्सेज देख सकते हैं। कोर्सेज कैसे खरीदना है, कोर्सेज से रिलेटेड, अ, सारी इंफॉर्मेशन, मतलब Certificate कब मिलेगा, डाउनलोड कैसे होगा, सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने बता दी है इस सपोर्ट पेज के अंदर, इस Videos के अंदर। तो अगर आप ये Videos देखोगे, वाई शुड यू बाय, ये भी आपको पता चलेगा। कोर्स कंप्लीशन परसेंटेज कैसे होता है, क्या इशू है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको पता चल जाती है। क्योंकि इस कोर्सेज़ के फीचर्स है, ये कोर्सेज लाइफ टाइम के लिए एक्सेस कर सकते हैं। आप इंस्टेंट एक्सेस करेंगे, जैसे आप खरीदोगे वैसे आपके लॉगिन में डैशबोर्ड में चालू हो जाएंगे, और आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, आपके डैशबोर्ड में भी दिखाई देंगे। प्लस आप डाउनलोड, हर एक वीडियो के नीचे Download Video बटन आता है। जैसे कोर्स कंप्लीट होता है, एक टेस्ट होता है, टेस्ट होने के बाद अगर आप टेस्ट में पास होते हो तो आपको कोर्स कंप्लीशन Certificate भी मिलता है। एक टेस्ट आप दस बार दे सकते हैं और दस में से एक बार पास होना है। और पास होने के पहले, मतलब टेस्ट देने के पहले आपको डेमो पेपर्स भी दिया है प्रैक्टिस के लिए। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने इंप्लीमेंट कर दी इस वेबसाइट के अंदर। बहुत सारी चीज़ों के बहुत सारा काम किया है इस वेबसाइट के ऊपर मैंने, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक रखी है, मेरी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन फिर भी ज़रूरत पड़ी तो यहाँ पे मैंने व्हाट्सअप सपोर्ट भी रखा है। यहाँ पे आप मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली आप मेरे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हैं। And there are lots of students जिन्होंने ये कोर्सेज खरीदे हैं। अगर आप कोर्सेज का रिव्यू देखेंगे, कोर्सेज में जाकर देखेंगे, and they are taking benefit. और ये कोर्सेज अभी ऑफर में चल रहे हैं, क्या पता ये ऑफर कब खत्म हो जाए, इसलिए जल्दी से आप इनरोल कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हो ये कोर्सेज सीखने में। तो
चलिए मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बने रहिए Completetechnology चैनल पे। मिलते हैं अगले वीडियो के। सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.